Welcome back friends, how are you all. I hope आप सभी ठीक ठाक से होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। आज के इस वीडियो में हम इन डिटेल डिस्कस करने वाले हैं eligibility criteria for ex serviceman joining DSC। Friends, जब कभी भी जो है हमारे एक्स सर्विसमैन भाई रिटायर होते हैं तो उनकी जो है रिटायरमेंट के बाद में एक जो है जिसे कह सकते हैं कि रिक्वायरमेंट रहती है सेकंड जॉब के लिए। सो यहाँ पे डीएससी जिसे हम कहते हैं डिफेंस सर्विस कॉर्प्स, ठीक है, तो ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए कि आप विदाउट एनी हेजिटेशन जो है डीएससी में जा सकते हैं, ठीक है, डीएससी की नौकरी आप पा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट बन जाता है ये जानना कि डीएससी में जाने के लिए हमें जो है क्या-क्या Eligibility Criteria रिक्वायर्ड है। So without wasting time let's start. Friends, अगर हम बात करें, अगर हमें डीएससी में भर्ती होना है उसके लिए जो मिनिमम एजुकेशन रिक्वायर्ड है that is आपका एसीई थर्ड या फिर मैट्रिक कह सकते हैं हम, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे Eligibility Criteria में जो है आपकी एजुकेशन क्या चाहिए, मैट्रिक या फिर उसके इक्विवेलेंट। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो एज लिमिट जो है यहाँ पे ए में हमने दिया है सिपाही क्लर्क एसडी के लिए, तो यहाँ पे जो आपकी एज लिमिट है वो है अप टू 46 इयर्स, ठीक है। 46 इयर्स तक जो है अगर आपकी एज है तो आप, आप डीएससी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सिपाही क्लर्क एसडी एज लिमिट क्या है, अप टू 46 इयर्स। अगर हम यहाँ पे बात करें तो अगर आप सिपाही जीडी में भर्ती होना चाहते हैं, किसमें, डीएससी में, तो फ्रेंड्स आपको यह बात जो है माइंड में रखनी पड़ेगी कि आपकी जो एज है वो अप टू 48 इयर्स तक होनी चाहिए, देखिए, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें करेक्टर की, तो यहाँ पे exemplary are very good, not below very good. यहाँ पे जो है आपका जो करेक्टर है वो क्या होना चाहिए, एग्जाम्पलरी या फिर वेरी गुड होना चाहिए और उससे नीचे नहीं चाहिए। फोर्थ जो हमारा पॉइंट है that is discipline. Discipline में यहाँ पे अगर हम बात करें तो लिखा है डिसिप्लिन में क्या आता है आपकी आरआई वगैरह, रेड इंक की एंट्री वगैरह। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो should not have more than 2 RI, यानी कि आपकी दो से ज़्यादा जो है रेड इंक एंट्रीज नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट है, ये तो है आपकी होल सर्विस में, ठीक है। नेक्स्ट है कि no RI in last 3 years of service. यहाँ पे देखो कोई भी आपकी जो है आरआई नहीं होनी चाहिए, रेड इंक एंट्री नहीं होनी चाहिए during your last three years of service. ठीक है, यहाँ पे अगर हम बात करें, हमारा जो पॉइंट नंबर फिफ्थ है that is medical medical category. तो यहाँ पे आर्मी पर्सन्स के लिए जो मेडिकल कैटेगरी रिक्वायर्ड है for joining DSC that is shape one. Navy के लिए है एस वन, ए वन और एयरफोर्स से रिटायर्ड हमारे जो एक्स सर्विसमैन भाई हैं उनके लिए है ए वन जी वन या फिर A four G one, that is equivalent to shape one. ठीक है, ये देखिए यहाँ पे आर्मी के लिए है, यहाँ पे नेवी के लिए है और यहाँ पे जो है आपकी एयरफोर्स के लिए है। नेक्स्ट अगर हम बात करें point number six that is gap period. यहाँ पे जो है फ्रेंड्स बहुत सारे हमारे जो एक्स सर्विसमैन भाई हैं वो जो है डीएससी ज्वाइन नहीं कर पाते। आपको पता है क्यों? क्योंकि उनको इस चीज़ के बारे में पता नहीं होता कि भाई सपोज करो कि आज जो है हम रिटायरमेंट आ गए हैं, तो कुछ लोग जो है हो सकता है टू एंड हाफ ईयर्स के बाद में अप्लाई करें डीएससी के लिए। ठीक है, क्योंकि उनको इस चीज़ का पता नहीं होता कि भाई आपका जो मैक्सिमम गैप पीरियड है वो कितना रिक्वायर्ड है डीएससी में ज्वाइन करने के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपका मैक्सिमम जो गैप है वो not more than two years, यानी कि अगर आप सपोज करो कि 2024 के जन में अगर आप रिटायर्ड हुए हैं तो फ्रेंड्स आपका 24, 25, 26, 26 जन से पहले पहले आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं, उसके बाद में आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते। ठीक है, यहाँ पे जो है पॉइंट नंबर सिक्स आपको क्लियर होना चाहिए कि जो है गैप पीरियड जो है आपका maximum two years of service है। ठीक है, आफ्टर द रिटायरमेंट. नेक्स्ट हम अगर बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे क्वालिफाइंग सर्विस रिक्वायर्ड क्या है, तो ये जो हमारा पॉइंट है दैट इज़ आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के लिए minimum five years of service. ठीक है, उसके बाद में अगर हम बात करें टीए पर्सनल के लिए तो that is your zero three years. ठीक है, लेकिन उसमें एक और कंडीशन है कि आप जो है zero seven annual training camps जो है उसकी अटेंडेंस आपके पास होनी चाहिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यहाँ पे अगर हम बात करें तो फ्रेंड्स जब भी हम जो है कहीं पे भी सर्विस करते हैं तो आप हमारे जो सर्विस में अभी जो भाई हैं, चाहे वो इंडियन आर्मी में है, नेवी में है, चाहे वो एयरफोर्स में है, तो उनको भी अपना जो फ्यूचर है उसको फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए ही आपने सर्विस करनी है। ठीक है, क्योंकि अगर आज आप सर्विस कर रहे हैं तो कल को आपको रिटायरमेंट भी जाना है, आप भी एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में फॉल करोगे और सेकंड जॉब के लिए अगर आप अप्लाई करते हो तो फ्रेंड्स वहाँ पे आपका जो करेक्टर है, वहाँ पे आपकी जो मेडिकल कैटेगरी है दैट मैटर्स, ठीक है, वो जो है मैटर करती है। ये नहीं सोचना है कि चलो यार आप एक बार सर्विस मिल गई है नो प्रॉब्लम, ठीक है। अपना जो डिसिप्लिन है, आपकी जो जिसे कह सकते हैं कि मेडिकल कैटेगरी है, उसके बाद में आपका जो करेक्टर है वो उसको मेंटेन रखना है आपने, ठीक है। नहीं तो आपको फ्यूचर में बाकी सिविल जॉब की तो बात छोड़ो, अगर डीएससी में भी जाना होगा तो फ्रेंड्स वहाँ पे भी जो है आपको ये चीज़ें जो है देखने को मिलेंगी। बहुत सारे जो हमारे एक्स सर्विसमैन भाई हैं उनके लिए जो है ये चीज़ जो है <clears throat> एक प्रॉब्लम बनी है डीएससी ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। फिर बाद में वो लोग जो है जाते हैं कहीं, मैंने सुना है कुछ एक जो हमारे भाई हैं वो किसी आ, उनके जो हेड ऑफिस है, जैसे रिकॉर्ड्स ऑफिस है, वहाँ पे जाके जो है वो अप्रोच करते हैं कि मेरा जो है ये वाला जो इनकी एंट्री है इसको किसी ढंग से जो है उसको ठीक कर दीजिए, ठीक है। मैंने सुना है अपने जो कुछ एक नोन बंदे हैं, तो हमारे जो एक्स सर्विसमैन भाई हैं, जो हमारे आ, कह सकते हैं कि ब्रेव एक्स सर्विसमैन हैं, उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जो है अपने जो भी आपके नॉन सर्विंग पर्सनल हैं, चाहे वो आर्मी में है, चाहे वो नेवी में है, चाहे एयरफोर्स में है, उनको आप इस चीज़ के बारे में पक्का मोटिवेट करें कि आप जो है अपना जो करेक्टर है आपका, उसके बाद में डिसिप्लिन है, मेडिकल कैटेगरी है, वो उस चीज़ को आप अच्छे से मेंटेन करके रखिए। नेक्स्ट एक बात और कहूँगा कि फ्रेंड्स गैप जो पीरियड है इसका आपने ध्यान रखना है। आपका जो सपोज करो आज आप पेंशन आ रहे हैं तो दो साल के अंदर अंदर अगर आपको डीएससी में जाना है तो आपको बहुत जल्द डिसीजन लेना पड़ेगा, otherwise after that you can't join DSC, ठीक है। So I hope once again आपको जो है ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, best of luck friends.